हेलो स्टूडेंट्स, तो आप लोग जानते हैं कि JEE main 2023 का जो सेशन वन है उसका अनाउंसमेंट हो चुका है और रफली अगर देखा जाए तो हमारे पास में एक टाइप से वन मंथ का टाइम पीरियड है। इसकी एक टाइप से जो भी हमारी एक प्रिपरेशन है ऑलरेडी हो चुकी है, ठीक है, हम ये मान के चल रहे हैं। और बिल्कुल आपको कॉन्फिडेंस होना चाहिए अपने आप पे, आपको बिलीव करना है कि मेरी प्रिपरेशन फुल है। जो एक कहना चाहिए कि फाइनल जो प्रिपरेशन है वो क्या है वो देख लेते हैं। एक फाइनल ब्रशअप करना है हमें, ठीक है, कुछ हमें टिप्स मिल जाए सो that कि हम जो है अपना एग्ज़ाम जो सेशन वन है वो बहुत अच्छे तरीके से अटेम्प्ट करें, ठीक है। और उसके बाद में जो है, और अभी अभी आप जानते हो कि JEeadvanced 2023 की डेट्स भी अनाउंस हो गई, तो अगर आप सेशन वन बहुत अच्छी तरीके से अगर कर लेते हैं तो आपको बहुत टाइम मिल जाएगा jeeadvanced की प्रिपरेशन करने के लिए। तो इसमें हम देख लेते हैं कि मेनली जो है वो Chemistry में हमें क्या करना चाहिए, ठीक है। तो देखिए कि ऐसा अगर आप पूछोगे कि हमें मतलब क्या होना चाहिए, तो सबसे पहले तो हम देखेंगे कि आपका सिलेबस कंप्लीट है, है ना, सबके लिए जो है सिलेबस सबका कंप्लीट हो रखा है। किसी का अगर नहीं है कंप्लीट तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा एक हमें बिल्कुल कॉन्फिडेंटली एक स्ट्रेटजी बनानी है कि यार क्या रह गए हैं हमारे पॉइंट्स, ठीक है, कौन-कौन से टॉपिक्स जो रह गए उनको हम कर लेते हैं। तो इसका मतलब है नेक्स्ट स्टेप हमारा है कि भाई हमारा सिलेबस तो कंप्लीट है, अब इसमें हम एक इम्प्रूवमेंट चाहते हैं। So now you want to improve your studies. तो अब ये इम्प्रूवमेंट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो इम्प्रूव करने के लिए आपको जो है कुछ टॉपिक्स का रिविज़न करना होगा। बहुत सारे फंडे तो हमें पता है पहले से ही, बट कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ कॉन्सेप्ट्स होते हैं जो रिवीजन की ज़रूरत पड़ती है जिनको, जैसे इलेवेंथ के कुछ टॉपिक्स हैं, ट्वेल्थ तो अभी अभी आपका ख़त्म हुआ है, आपने अच्छी प्रैक्टिस की है, ठीक है, और स्कूल में भी आपका ट्वेल्थ चल रहा था, बोर्ड के लिए भी आप ट्वेल्थ को लेकर के जो है प्रिपेयर कर ही रहे हैं, कुछ न कुछ टॉपिक प्री बोर्ड वगैरह हो गए। तो ट्वेल्थ के जो टॉपिक है उसमें तो बहुत अच्छी तरीके से कॉन्फिडेंट है, कमांड है आपको। एक थोड़ा सा जो अंदर से एक दो फियर सा है, डर जो है वो इलेवेंथ के टॉपिक को लेकर के है। तो अब इलेवेंथ के टॉपिक को लेकर के हमें क्या करना चाहिए, तो सबसे पहले तो क्या करना है कि हमें जो है मान के चल रहे हैं कि हमारी प्रिपरेशन अच्छी है, ठीक है, हम जो है कुछ इम्प्रूवमेंट चाहते हैं, इसके लिए हमें अपने टॉपिक्स को रिवाइज करना होगा। अब रिवीजन कैसे किया जाए, दो तरीके हैं। पहला तरीका है कि हम अपने जो समरी बनी हुई है हर चैप्टर की उसको निकाल करके पढ़ लेते हैं और कुछ टेस्ट अटेम्प्ट करते हैं। अब टेस्ट कौन से अटेम्प्ट करने चाहिए, तो मेरे हिसाब से आपको जो है JEE main 2020 से लेकर के, मतलब JEE main 2020, 2021 and 2022 के पेपर्स को अटेम्प्ट करना चाहिए। इन पेपर को अटेम्प्ट करके आपको एनालाइज करना चाहिए कि मुझे एक्चुअल में किन टॉपिक्स की रिवीजन की ज़रूरत है। अब कैसे पता लगेगा कि आप पेपर अटेम्प्ट करेंगे उसमें कुछ क्वेश्चंस आपके गलत होंगे, तो जो गलत होंगे तो इसका मतलब ये टॉपिक आपका अच्छा नहीं है, इसीलिए क्वेश्चन गलत हो गया है।
या फिर आप कुछ क्वेश्चंस को अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे, आपको पता ही नहीं चलेगा कि यार ये क्या है, कोई फैक्ट है, ठीक है, आपको उसका नॉलेज नहीं है, तो वो कौन सा टॉपिक का क्वेश्चन है उससे आपको पता लगेगा। इस तरीके से जो है हम अपना कुछ रिवीजन प्लान करेंगे, ठीक है। तो मेन जो मेरे हिसाब से इस समय आपके पास में ये जो रफली वन मंथ का टाइम पीरियड है, इस वन मंथ के टाइम पीरियड में आपको बहुत सारे टेस्ट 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 देने चाहिए। इससे ही जो है आपको अपनी वीकनेस पता लगेगी और उसमें अकॉर्डिंगली हमें जो है इम्प्रूव करना है। तो टेस्ट कहाँ से देंगे? आपके पास में मेरे हिसाब से जो है, जो आपका एल एम एस अकाउंट है, लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम अकाउंट है, उसमें बहुत सारे हमने टेस्ट पेपर्स अपलोड कर रखे हैं, आप उनको कर सकते हो। या फिर जो एन टी ए अभ्यास ऐप है उसमें बहुत सारे टेस्ट हैं, आप उनको यूज़ करके अपना जो है रिवीजन प्लान कर सकते हैं। तो अब इसके बाद में देखिए हमें जो है क्या करना है कि रिवीजन से फिर जो है आपको ये टॉपिक को आइडेंटिफाई कर लेना है और इसमें से कुछ टॉपिक आपको ऐसे मिलेंगे जिनको हमें स्पेशल कंसिडरेशन देना है। स्पेशल कंसिडरेशन का मतलब क्या है कि ये कौन-कौन से टॉपिक हो सकते हैं। जैसे टॉपिक फॉर स्पेशल कंसिडरेशन अगर हम देखेंगे तो लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन, बड़ा मतलब जनरली सिंपल से लॉज होते हैं, याद नहीं रहते हैं, तो इनको हमें वापस एक बार रिव्यू करना है, ठीक है, और देखना है कि हमें किस टाइप से इनको आइडेंटिफाई करना। फिर देखेंगे तो जो इंटरमोलिकुलर फोर्सेज है, जानते हैं, है ना, हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, वंडरवॉल फोर्सेज होता है वगैरह वगैरह, बट कुछ कुछ पॉइंट्स की पॉइंट्स जो होते हैं जो एग्जामिनर जो है उनको पकड़ के ले आता है और हम एग्जाम में देखते हैं अरे ये क्या है, पता ही नहीं चल रहा। तो इनको जो है मेरे हिसाब से जो है आपको ये इंटरमोलिकुलर फोर्सेज जो है इसको कंसिडर करना है। इसके बाद में सरफेस टेंशन, फिजिक्स में वैसे आप पढ़ते हो बहुत अच्छी तरीके से, but chemistry point of view से इसकी क्या डेफिनेशन है, इसके जो की पॉइंट्स वगैरह क्या है, सरफेस एनर्जी क्या है, यूनिट क्या है वगैरह वगैरह, ये हमें देखना है। और जो केमिकल इक्विलिब्रियम का जो चैप्टर है उसमें आपको कई सारी एक्टिविटीज़ मिलेंगी। इन एक्टिविटीज़ को आप रिविजिट करेंगे, उनके अंदर जो इन्फॉर्मेशंस दे रखी है, ठीक है, उनको लर्न करेंगे और रिवाइज करेंगे। इन एक्टिविटी से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशंस जो है आपको लैब मैनुअल में भी मिलेगी, वहाँ से भी इनको आप चेक कर सकते हो। हाइड्रोजन एज अ फ्यूल एक मेरे हिसाब से टॉपिक फॉर स्पेशल कंसिडरेशन है, तो इसको आपको वापस से रिविजिट करना चाहिए। सिमिलरली एस ब्लॉक में अगर आप देखेंगे तो biological importance of sodium, potassium, ये मैग्नीशियम होना चाहिए, एमजी होना चाहिए, गलती से एमए लिखा गया है। So sodium, potassium, magnesium and calcium जो है इनको देखना है। और जो लैब मैनुअल में बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स गिवन है, इन एक्सपेरिमेंट्स को आपको रिविजिट करना चाहिए। मेरे हिसाब से ये टॉपिक्स फॉर स्पेशल कंसिडरेशन है। पास्ट ईयर के पेपर्स को जब हम एनालाइज करते हैं तो इनमें से हमें कई सारे क्वेश्चंस मिलते हैं, बट अब ये ज़रूरी नहीं है कि यही पैटर्न जो है फिर से फॉलो होगा, मे बी और मे नॉट बी, ठीक है। तो और अगर आप देखेंगे तो डीएनए एंड आरएनए एक स्कोरिंग टॉपिक है, बड़ा सिंपल सा है, सारे फैक्ट्स टाइप के हैं। एक बार इसको अगर आप रिवाइज कर लेंगे तो आपको अच्छी तरीके से क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। स्ट्रक्चर ऑफ अमीनो एसिड्स जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब ये कह रहे हो कि बड़ा इंपॉर्टेंट है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है बेटा कि अगर क्वेश्चन आएगा तो आप इजीली उसको अटेम्प्ट कर लेंगे if you know the structure of amino acids.
नहीं तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते। तो ये नॉलेज बेस्ड जो है टॉपिक है हमारा। तो स्ट्रक्चर ऑफ अमीनो एसिड्स हमें देख लेना है और उसके बाद में अगर हम देखेंगे यूजेज ऑफ सिलिकॉन्स हैं, uses of compounds of boron है, एनवायरमेंटल Chemistry, बहुत सारे क्वेश्चंस जो है इसमें से हमें मिल सकते हैं। फिर अगर हम देखेंगे तो हमारे पास में methods use for the separation of mixture of organic compounds, ये जो ऑर्गेनिक का आपका टॉपिक वन है उस टॉपिक वन में आपको एनसीईआरटी में ये मेथड्स मिलेंगे। Study of data given in table, आप एनसीईआरटी में अगर आप देखेंगे तो आपको हर चैप्टर में कुछ डेटा मिलेंगे, टेबल्स मिलेंगे, टेबल्स के अंदर इंफॉर्मेशंस गिवन है, इन डेटा को आप स्टडी करेंगे, इनमें कोई अगर अनयूजुअल ऑर्डर है तो उसको नोट डाउन करेंगे। हो सकता है कि एग्जामिनर इसमें कुछ आपसे क्वेश्चंस पूछ सकता है, ठीक है। फिर देखिए उसके अंदर जो एनसीईआरटी में जितने भी क्वेश्चंस गिवन है इन सबको आपको जो है अटेम्प्ट करना चाहिए। So attempt all questions from NCERT exemplar, NCERT text book as well as NCERT exemplar. ऐसा क्यों है? क्योंकि देखिए दो न्यूमेरिकल क्वेश्चंस जो आते हैं न्यूमेरिकल सेक्शन के अंदर, न्यूमेरिकल वैल्यू टाइप क्वेश्चंस के अंदर जनरली एक पैटर्न मैंने ऑब्जर्व किया है कि एनसीईआरटी में जिस टाइप के न्यूमेरिकल क्वेश्चंस गिवन है उस टाइप के न्यूमेरिकल क्वेश्चंस वो फ्रेम करने की कोशिश करते हैं एग्जामिनर, ठीक है। इसके बाद में अगर आप देखेंगे तो ये जो आपके पास में कहना चाहिए कि functional group test for compounds given everyday life, तो ये Chemistry इन एवरीडे लाइफ के अंदर कुछ कंपाउंड्स गिवन है, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं नॉर्मली, तो इनके अंदर जो आपको फंक्शनल ग्रुप्स वगैरह नजर आते हैं उनके फंक्शनल ग्रुप टेस्ट को आपको एक बार वापस से रिविजिट करना चाहिए, उनको रिवाइज करना चाहिए। अब देखिए कि हम सोचते हैं कि यार कैसा पेपर आएगा, क्या पेपर आएगा, कुछ टाइप से आएगा। तो बहुत पहले जो है मिस्टर डॉ क्या कहना चाहिए doctor Vineet Joshi, director general NTA जो है, इनका एक इंटरव्यू मैंने पढ़ा था। तो उन्होंने ये कहा है कि किसी क्वेश्चन को अगर डिफ़िकल्ट बनाना है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप उसमें से कुछ भी ऐसी ऐसी इंफॉर्मेशंस पर बेस्ड क्वेश्चंस बनाएंगे जो स्टूडेंट्स के पास में है ही नहीं। So difficulty does not mean you created a test of higher level. So difficulty could be challenging a candidate by maintaining the same level, मतलब जो आप अपनी टेक्स्ट बुक में जो इंफॉर्मेशंस गिवन है उनको ही यूज करके आप क्वेश्चंस को डिफिकल्ट बना सकते हैं। तो इस इंटरव्यू को रीड करने के बाद में, ठीक है, पेपर में आया था, तो मैंने फिर पेपर्स को एनालाइज किया तो मुझे पता लगा कि ये सही कह रहे हैं, इन्होंने जो भी क्वेश्चंस फ्रेम किए इसमें से कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशंस नहीं है जो टेक्स्ट बुक में नहीं गिवन। हाँ, बस इन्होंने क्या क्या चैलेंज क्या किया है कि ये दो या तीन कॉन्सेप्ट्स को मिक्स करके एक क्वेश्चन फ्रेम कर दिया। एक आइडिया जो है हाइड्रोजन चैप्टर से ले लिया, एक आइडिया जो है वो फिजिकल Chemistry ले लिया लाइक स्टोइकियोमेट्री, है ना, और इन दोनों को मिक्स करके क्वेश्चन फ्रेम कर दिया। अब अगर आपको हाइड्रोजन के बारे में नहीं पता है, स्टोइकियोमेट्री आप जानते हो, तो हो सकता है इस क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो बेसिकली जनरली ये आजकल जो ट्रेंड है वो यही है कि आपके लिए एक चैलेंज है, जो इन्फॉर्मेशन आपकी टेक्स्ट बुक में गिवन है उसी पर बेस जो है क्वेश्चंस बनाए जा रहे हैं। तो इसलिए एनसीईआरटी को Chemistry में एनसीईआरटी को बहुत अच्छी तरीके से हमें थोरोली कर लेना है। मैं तो ये कहूँगा कि ये जो वन मंथ का टाइम पीरियड है, ठीक है, रफली अगर आप देखेंगे तो टोटल थर्टी चैप्टर्स हैं। एक मिशन होना चाहिए पर डे एक चैप्टर तो एटलीस्ट मुझे एनसीईआरटी का वापस से एक्चुअल एग्जाम से पहले मुझे कर ही लेना है, ठीक है। बेटर रहेगा कि आप टारगेट लेके चलो दो से तीन chapter per day, so that कि बहुत पहले हमारा खत्म हो जाए इस चीज़ के लिए। आपको थ्री थ्री आवर्स की एटलीस्ट चार सिटिंग करनी चाहिए। एक सिटिंग के अंदर फिजिक्स का जो है हम करेंगे, दूसरी सिटिंग के अंदर जो है Chemistry करेंगे, तीसरी सिटिंग के अंदर हम मैथ्स करेंगे और फोर्थ सिटिंग के अंदर कुछ जो है हमें रिवीजन करना है, ठीक है, कुछ एनालिसिस करना है वो रखेंगे। बाकी थ्री आवर्स की एक सिटिंग में हम Chemistry का टेस्ट देंगे या कुछ रिवाइज करेंगे। ऐसे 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 जो है एटलीस्ट जो है आजकल आपका जो डे है, जिस दिन भी आप न स्कूल जा रहे हैं न कोई टेस्ट है वगैरह है, तो जो ट्वेल्व आवर्स है उसको इफेक्टिवली यूटिलाइज करना चाहिए। तो एग्जामिनेशन डेट्स अगर आप देखते हैं तो twenty four, twenty, twenty seven, twenty eight, ये तो आपको पता ही है मैंने क्यों लिया। देखिए मैंने इसलिए लिया है कि अराउंड जो है हमें सेवन डेज़ मिल रहे हैं। इन सेवन डेज़ में से एक दिन तो मे भी हो सकता है कि जो पेपर टू होता है, ठीक है, आर्किटेक्चर वगैरह के लिए उसके लिए होगा। बाकी के जो सिक्स डेज़ हैं वो बेसिकली जो पेपर वन है उसके लिए होंगे। और पेपर एक शिफ्ट में दो पेपर होंगे तो आपके पास में टोटल ट्वेल्व पेपर्स एनटीए को कंडक्ट करने हैं। एक पेपर में अगर हम थर्टी क्वेश्चंस लेकर के अगर चलते हैं तो थ्री सिक्सटी क्वेश्चंस अगर आएंगे, ठीक है। और क्लास इलेवेंथ के चैप्टर्स अगर आप देखेंगे तो फोर्टीन चैप्टर्स है, क्लास ट्वेल्थ के चैप्टर्स को देखोगे तो सिक्सटीन चैप्टर्स है, तो टोटल थर्टी चैप्टर्स है। ये मैंने क्यों लिया है, ये मैं आपको ये रियलाइज़ कराने के लिए ले रहा हूँ कि आप एक्सपेक्ट करोगे कुछ इंपॉर्टेंट बताओगे, आप कुछ प्रायोरिटी डिसाइड करोगे। हाँ मैं कर सकता हूँ, लेकिन ये कहने का मतलब ये है कि ज़रूरी नहीं है कि जो मैं कह रहा हूँ उसमें से कोई क्वेश्चन आए, मे बी और मे not be, क्योंकि देखिए एनटीए के पास में अराउंड जो है थ्री हंड्रेड सिक्सटी क्वेश्चंस उनको फ्रेश क्वेश्चंस की ज़रूरत है और थर्टी चैप्टर्स है, वो किसी भी चैप्टर में से कोई भी आइडिया पिकअप करके क्वेश्चंस फ्रेम कर सकते हैं, ठीक है। तो अब इसमें जनरली अगर आप देखेंगे कि भाई क्या इंपॉर्टेंट है, तो मैं ये कहूँगा कि जो स्ट्रक्चर ऑफ कंपाउंड्स हैं, स्पेशली जो मोनोसेकेराइड्स है, डाइसेकेराइड्स है, पॉलीसेकेराइड्स है, जो डीएनए और आरएनए के जो स्ट्रक्चर्स हैं, ठीक है, एंटीसेप्टिक और हिस्टामीन्स जो बेसेस यूज्ड होते हैं डीएनए और आरएनए के अंदर, एनाल्जेसिक्स, आर्टिफिशियल स्वीटनर्स, डिटर्जेंट्स, ठीक है, मोनोमर्स और पॉलीमर्स, इनके जो स्ट्रक्चर्स हैं बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। इन पे अगर आप क्वेश्चंस आएगा तो अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आप अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे। बाकी केसेस में कुछ थिंकिंग वगैरह यूज़ करके आप एलिमिनेट करके कर सकते हैं, लेकिन इसके अंदर आपको इन सबको मोनोमर्स और पॉलीमर्स वगैरह को ध्यान रखना है। दूसरा जो इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से graphical analysis in chemistry. Graphical questions आते हैं ग्राफिकल एबिलिटी चेक करने के लिए, उसमें एटॉमिक स्ट्रक्चर के अंदर जो कई सारे कर्व होते हैं, specially psi, psi square versus R जो कर्व हम प्लॉट करते हैं वो है। पीरियोडिक क्लासिफिकेशन के अंदर जो आयोनाइजेशन एनर्जी, और एटॉमिक नंबर, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी और एटॉमिक नंबर वगैरह वगैरह, जो वेरियस टाइप के कर्व्स एनसीईआरटी में गिवन है उनको आपको देखना है। केमिकल बॉन्डिंग में जो कर्व गिवन है, स्टेट्स ऑफ मैटर के अंदर कर्व गिवन है, इक्विलिब्रियम में है, थर्मोडाइनमिक्स में है, लिक्विड सॉल्यूशंस में है, केमिकल काइनेटिक्स में है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में है, सरफेस केमिस्ट्री में कई सारे कर्व्स हैं, मेटलर्जी के अंदर एलिंगम डायग्राम है, that is the important. ठीक है जी। अब इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में अगर आप देखेंगे तो क्या है इंपॉर्टेंट, जो कॉम्प्लेक्सेस है निकल और प्लेटिनम के for coordination number 4 are extremely important, जिसमें आपको टेट्राहेड्रल और स्क्वायर प्लेनर, डायमैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक ये सब पता होते हैं। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के अंदर geometrical and optical isomers of complexes बड़े इंपॉर्टेंट है। सीएफटी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में बॉन्डिंग अगर आपको एक्सप्लेन करनी है तो उसके लिए मेटल कार्बोनिल में जो बॉन्डिंग है, D and F block elements के जो करेक्टरिस्टिक्स हैं, D and F block elements के अंदर जो हमारे पास में केमेनोफोर और K two C R two O seven की जो प्रॉपर्टीज़ है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। फिर ब्लॉक केमिस्ट्री में अगर आप देखोगे तो 13, 15 and 17 group elements and their compounds are extremely important. फिर स्ट्रक्चर जो भी एनसीईआरटी में गिवन है उनका हमें साउंड नॉलेज होना चाहिए। Chemical test given in lab manual, बहुत सारे बच्चे इस पार्ट को स्किप कर देते हैं, उनकी नॉलेज में ही नहीं होता है कि लैब मैनुअल क्या होता है। एनसीईआरटी का एक लैब मैनुअल है, आप एनसीईआरटी की वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं। उसके अंदर जो जो एक्सपेरिमेंट्स वगैरह गिवन है, उसमें जो केमिकल टेस्ट गिवन है वो आपको अच्छी तरीके से करने चाहिए। क्वेश्चंस एक्सपेक्टेड होते हैं, कई सारे क्वेश्चंस मैंने देखे हैं। Redox reactions is extremely important chapter, ठीक है, ये इस चैप्टर को अदर चैप्टर के साथ मिक्सअप करके भी क्वेश्चंस एग्जामिनर फ्रेम करता है। केमिकल बॉन्डिंग के अंदर hybridization state, valence bond theory, molecular orbital theory पे अक्सर जो है क्वेश्चंस आते हैं। केमिकल बॉन्डिंग मैं तो कहूँगा कि ये प्रायोरिटी नंबर 1 है, क्योंकि इसको और भी अदर चैप्टर के साथ रिलेट किया जा सकता है। इनऑर्गेनिक में प्रायोरिटी नंबर 1 है। फिर जो आपके पास में केमेनोफोर है, K two C R two O seven है, ठीक है, इसकी प्रिपरेशन, इनकी जो प्रॉपर्टीज़ है, ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टीज़ वगैरह, इनके स्ट्रक्चर्स वगैरह है, उन सबको देखना है। अब आ जाता है हमारा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में क्या इंपॉर्टेंट है, वो सारी रिएक्शंस इंपॉर्टेंट है जो एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक में गिवन है। देखिए जो बड़ी क्या कहना चाहिए कि हाई फाई टाइप की रिएक्शंस होती है वो तो सभी पढ़ते हैं, सभी क्लास वगैरह में कराई जाती है। कुछ रिएक्शंस होती है जो बिल्कुल जैसे एल्केन का कंट्रोल्ड ऑक्सीडेशन होता है, बहुत कम बच्चे जानते हैं, क्लास में भी बहुत कम डिस्कशन करते हैं हम एज ए टीचर्स कि यार ये तो मतलब बड़ा ईजी है, फैक्ट है, आपको याद करना बेटा कर लेना है ना। तो इसलिए हमें जो है एनसीईआरटी में जितनी भी रिएक्शंस गिवन है उन सबको एक बार आप वापस देखेंगे, हर चैप्टर में क्या रिएक्शंस गिवन है, उसके अंदर क्या जो है करेक्टरिस्टिक्स है, क्या रिएक्शन कंडीशन है, कौन सा रिएक्टेंट उस रिएक्शन को शो करेगा, कौन सा प्रोडक्ट बनेगा, क्या एक से ज़्यादा प्रोडक्ट बनेगा, तो मेजर कौन सा होगा, माइनर कौन सा होगा, ये सब पार्ट हमें देखने हैं। अब क्वेश्चन अराइज होता है कि मैकेनिज्म बेस्ड क्वेश्चन जब आएँगे तो किस रिएक्शन की मैकेनिज्म, आप सिर्फ उन रिएक्शंस की मैकेनिज्म को स्टडी करेंगे जिनकी मैकेनिज्म एनसीईआरटी में गिवन है।
जिस रिएक्शन की मैकेनिज्म एनसीईआरटी में गिवन नहीं है, मेरे हिसाब से आप उनको स्किप कर सकते हैं टाइमिंग के लिए, हमारे पास टाइम बहुत कम है, ठीक है। कुछ अगर एडवांस के लिए आप सोच रहे हो तो इनको बाद में देख सकते हो। 20, 21, 22 के पेपर्स को मैंने एनालाइज किया है, उसमें जनरली जो है ऐसे क्वेश्चंस नहीं आते हैं जिनकी मैकेनिज्म हम एनसीईआरटी में नहीं देखते हैं। Acidic strength and basic strength of organic compound extremely important है, तो इसलिए इसको आपको जो है आपके कॉन्सेप्ट्स वगैरह रिवाइज करेंगे। अब आप कहेंगे कि ये तो एनसीईआरटी में है, नहीं है, अलग-अलग चैप्टर्स में आपको मिलेगा। हाइड्रोकार्बन में आपको हाइड्रोकार्बन की एसिडिक स्ट्रेंथ के बारे में बात कर रखी होगी, और जो है फिनॉल के अंदर फिनोलिक कंपाउंड्स की एसिडिक स्ट्रेंथ की बात कर रखी होगी, कार्बोक्सिलिक एसिड में जो एसिड एंड डेरिवेटिव्स की एसिडिक स्ट्रेंथ की बात कर रखी होगी, और अमीन वाले चैप्टर्स में नाइट्रोजन कंपाउंड की बेसिक स्ट्रेंथ अलग उन्होंने अलग-अलग चैप्टर्स में दे रखा है। हम कोचिंग में इसको अलग से एक कॉमन एक टॉपिक की तरह पढ़ते हैं, ठीक है, कोई इलेवेंथ में पढ़ लेता है, कोई ट्वेल्थ में पढ़ लेता है, बट एनसीईआरटी के अंदर अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग चैप्टर्स के अंदर जहाँ एसिडिक एंड बेसिक नेचर किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड की है वहाँ पे ये इंफॉर्मेशन गिवन है। फिर ये जो ईथर की जो एक ही दो तीन रिएक्शन से बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, अक्सर इन पर बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं। हम जानते हैं कि जो सी ओ सी बॉन्ड होता है वो क्लीव हो जाता है, लेकिन कौन सा एसिड इसको क्लीव करेगा, H C L, H B R, H I, H F. तो ये आपको रिवाइज करना चाहिए। जितनी भी नेम रिएक्शंस गिवन है इनको अच्छी तरीके से आपको देख लेना है। Dipole moment of organic compound हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, ठीक है, स्पेशली जो ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स होते हैं, स्टीरियो आइसोमर्स होते हैं, कन्फॉर्मर्स होते हैं, इनके डाइपोल मोमेंट्स को, या फिर जो हमारे पास में डाई सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन के जो डेरिवेटिव्स होते हैं उनके डाइपोल मोमेंट। एक काम और करना चाहिए मेरे हिसाब से, एनसीईआरटी में जितने भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट की इंफॉर्मेशंस गिवन है उनको आप बहुत अच्छी तरीके से रिवाइज करके एक पेज पे लिख के रखना चाहिए, अपने नोट्स बना के रखना चाहिए। एक्चुअल एग्जाम से एक दो दिन पहले हमको वापस से गो थ्रू कर लें। फिर जो वेरियस मोनोमर्स हैं, पॉलीमर्स का चैप्टर जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है, अदर चैप्टर के साथ रिलेट करके कोई क्वेश्चंस आ सकता है। Chemical test, estimation and purification of organic compound जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है, रिलेट किया जा सकता है। और फिर जो physical properties of organic compound, उसमें specially boiling point of organic compound मेरे हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको रिव्यू करना चाहिए। फिजिकल Chemistry में thermochemistry and thermodynamics is extremely important for numerical value type question. उसके बाद में सरफेस Chemistry ऑब्जेक्टिव टाइप के लिए और न्यूमेरिकल टाइप के लिए दोनों के अंदर आते हैं, बहुत क्वेश्चन डुएबल होते हैं। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट है, chemical kinetics, liquid solution, equilibrium, solid state and gas state. देखिए ज़्यादातर अगर आप देखेंगे तो ये जो हमारे पास में ट्वेल्थ के आपको चार चैप्टर मिलेंगे और इलेवेंथ के भी ये चार चैप्टर मिलेंगे। जो न्यूमेरिकल वैल्यू टाइप सेक्शन जो है उसमें इनके क्वेश्चंस जो हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। इलेवेंथ का अगर आप देखोगे तो थर्मो हो गया, आयनिक हो गया, थर्मोकेमिकल हो गया हमारा, और स्टेट्स ऑफ मैटर।
ये तीन जो चैप्टर इसमें से मिलेंगे। और ट्वेल्थ में अगर आप देखेंगे तो surface, kinetics, electro and liquid solution, ये चैप्टर तो हमारे अच्छी तरीके से आप अपने रिवाइजन करेंगे, क्योंकि जो न्यूमेरिकल वैल्यू टाइप का सेक्शन है उसमें आपको इन्हीं टाइप के क्वेश्चंस मिलेंगे। अगर आप कह सकते हो फिर तो क्या मतलब ऑर्गेनिक से क्वेश्चन नहीं मिलेगा क्या? नहीं, बिल्कुल मिलेगा, इनऑर्गेनिक से भी मिलेगा, अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो अब हमें देखना है कि एग्जाम वाले दिन क्या करना है। ये तो जस्ट मैंने <laughs> ऐसे ही ले लिया, आपको बहुत एक्सपीरियंस है, आप पिछले 11-12 साल से जो है टेस्ट देते आ रहे हैं, यू आर वेरी कॉन्फिडेंट, ठीक है। आपको अपने उस एक्सपीरियंस को यूज़ करना है। हमारी एक फिजिकल स्ट्रेटजी होगी, टाइमली हम सोने जाएंगे, बॉडी क्लॉक को जो है प्रॉपरली मेंटेन करेंगे, फूड अच्छा होना चाहिए हमारा, ठीक है, जो है ड्रिंक हमारा ऐसा होना चाहिए कि जो हमें डायूरेटिक टाइप के ड्रिंक नहीं होनी चाहिए, बार बार जब पता लगा वॉशरूम के चक्कर लगा रहे हैं हम वगैरह वगैरह। बॉडी को प्रॉपरली जो है हाइड्रेट करके रखेंगे। तो ये बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी हो रही है, है ना, डर सा लग रहा है, घबराहट सी हो रही है, तो आराम से बैठो और अपने आप को बोलो कि I am well prepared for exam. थोड़ी सी ब्रीदिंग एक्सरसाइज कर लो, सो ये एंग्जाइटी जो है वो हमारी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। साइकोलॉजिकल टेक्निक ये कहते हैं बेसिकली कि पॉजिटिव विजुअलाइजेशन होना चाहिए। सो ये जो पॉजिटिव विजुअलाइजेशन है basically this is a powerful psychological technique that can be used to enhance your positive feelings and diminish the negative ones. It is based on the fact that the mind and body are powerfully interconnected. You can create changes in your heart rate, skin temperature, and brain wave patterns by thoughts you evoke. You can use this information for your advantage before and during your exam. बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि एग्जाम में मुझे जो है मतलब सडनली जो है घबराहट सी होने लग गई, एंग्जाइटी हो रही है, मैं क्या करूं? तो कुछ नहीं करना चाहिए, पॉजिटिव सोचना चाहिए, ठीक है। हमारे हाथ में और कुछ नहीं है, हम पॉजिटिव सोचेंगे तो पॉजिटिव ही होगा हमारे साथ सब कुछ। अब हैंड एंग्जाइटी अगर है तो उसको कैसे हैंडल कर सकते हैं? सो, सब लोग यही कहते हैं practice deep breathing technique. If you find yourself becoming nervous और ओवरवेल्म, तो by breathing correctly you can provide your brain with fuel to help it perform better. तो इसका मतलब है कि हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऑक्सीजन जो है इनहेल करेंगे, उससे जो है थोड़ा सा इजी हो जाएगा। So arrive early, bring necessary material. Mental strategy क्या होगा कि हम पेपर को अच्छे तरीके से रिव्यू करेंगे, जो इंस्ट्रक्शंस गिवन है इनको प्रॉपरली रीड करेंगे, अच्छी हर एक क्वेश्चन को अच्छी तरीके से रीड करना है, हमारा सारा फोकस जो है हमारे पे ही होना चाहिए, अपने टाइम का ध्यान रखना है।
हर सेक्शन को आपको प्रॉपर टाइम देना है। ऐसा नहीं है कि Chemistry को पंद्रह मिनट में कर लें, बीस मिनट में कर लें। देखिए एग्जामिनर मेरे हिसाब से पेपर को सेट करेगा, ये ध्यान रख करके हर सेक्शन को स्टूडेंट एटलीस्ट जो है वन आवर टाइम तो डिवोट करेगा ही करेगा। अब आपकी अपनी स्ट्रेंथ के बेसिस पे किसी सेक्शन में ज़्यादा टाइम लग सकता है, किसी सेक्शन में कम टाइम लग सकता है। उस टाइम को आपको जो है कैटेगराइज करना है कि किस सेक्शन को मुझे कितना टाइम देना है। ये आपको अच्छी तरीके से पता चल जाएगा जब आप बहुत सारे test paper, mock test paper attempt करेंगे। मेरे हिसाब से हर बच्चे को एटलीस्ट डेली एक मॉक टेस्ट जो है फुल टेस्ट देना चाहिए। वीएम के जो है ऐप में आपको मिल जाएंगे बहुत सारे टेस्ट, या एनटी अभ्यास ऐप से जो है आप ये एक्टिविटी कर सकते हो। तो अब क्वेश्चन को अगर आप देखोगे तो ये जो हमारा स्टोइकियोमेट्री वाला सेक्शन है, जस्ट ऐसे ही तुम पूछते हो कि बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक बता दो क्या है, तो इसके अंदर मैंने कुछ कुछ ऐड किए हैं स्टोइकियोमेट्री में से। जनरली ये इन कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं। एक दो क्वेश्चंस जो मैंने जस्ट अभी रिसेंटली जो एग्जाम हुए हैं उनमें से ये पिकअप भी किए हैं, जस्ट फॉर your knowledge. तो एटॉमिक स्ट्रक्चर के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे कि किस टाइप के हैं, क्या है, ठीक है जी। तो ये जो है आपको कुछ मैंने जो मुझे इंपॉर्टेंट लगा वो मैंने आइडेंटिफाई किया है। If you find useful you can go through, इसका लिंक आपको जो है मिल जाएगा, आप वहाँ से इनको नोट कर सकते हैं और अपनी एक रिवीजन स्ट्रेटेजी बना सकते हैं। पीरियोडिक प्रॉपर्टीज में देखिए क्वेश्चन जो है किसी टाइप का आ सकता है, कहीं से भी कुछ भी पूछ सकता है। बट ये अच्छी बात यह है कि ये सारी इंफॉर्मेशन तुम्हारी टेक्स्ट बुक के अंदर ही, उससे बाहर जो है कुछ भी नहीं है। कौन सोच सकता है कि यार ये जो 119 एटॉमिक नंबर किसी एलिमेंट का है उसका आईयूपीसी सिंबल क्या होगा, है ना। जैसे देखिए एक ये क्वेश्चन है, बच्चे अपना एक अपनी रीजनिंग बना सकते हैं। रीजनिंग कुछ भी हो सकती है और सारी रीजनिंग जो है एक टाइप से करेक्ट भी हो सकती है, बट एग्जामिनर कौन सी रीजनिंग को एक्सेप्ट करेगा। जैसे ये कह रहा है कि हमारे पास में given below are two statements, one is labelled as assertion and other is labelled as reason. तो ये कह रहा है first ionization enthalpy for oxygen is lower than that of nitrogen. अब ज्यादातर केसेस में क्या होता है कि हम क्लास में जो रीजनिंग देते हैं हम यही कहते हैं कि यार नाइट्रोजन जो है हाफ फिल्ड है और ऑक्सीजन जो है पार्शियली फिल्ड है। Half filled is more stable and partially filled is less stable. ये एक बड़ा कॉमन सा रीजन है, इजी टू अंडरस्टैंड रीजन है, आपके दिमाग में ये रीजन है। एग्जामिनर ने लिखा है कि the four electron in two p orbital of oxygen experience more electron electron repulsion. ये भी बात ठीक है, एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन आ गए, दोनों इलेक्ट्रॉन के बीच में रिपल्शन होंगे। नाइट्रोजन के अंदर एक ऑर्बिटल में एक ही इलेक्ट्रॉन है, कम रिपल्शन होगा, और जहाँ रिपल्शन होता है वहाँ इलेक्ट्रॉन की एनर्जी ज़्यादा हो जाती है और जो हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन होता है उसको हम इजीली रिमूव कर सकते हैं। ये भी बात ठीक है, बट आपके दिमाग में जो एक रीजनिंग चल रही है वो एग्जामिनर की रीजनिंग से मैच नहीं कर रही है। तो आप तो कहेंगे कि एसर्शन ए करेक्ट है, रीजन are जो है वो भी करेक्ट है, but not the correct explanation. क्यों? क्योंकि एक्सप्लेनेशन तो ये होगा कि भाई वो हाफ फिल्ड है और ये पार्शियली फिल्ड है।
तो अब ये क्वेश्चन अराइज होता है कि ऐसे केसेस में हम किसको करेक्ट एक्सप्लेनेशन कंसिडर करेंगे। तो ये आप जो राइट साइड में इस पेज पे राइट साइड पे एक पैराग्राफ जो दे रखा है उसमें देखेंगे, उसमें लिखा है कि this arises, मतलब ये जो आप अगर first ionization enthalpy of oxygen compare to nitrogen को जो कह रहा है, this arises because in the nitrogen atom three two p electron reside in different atomic orbitals, उन रूल्स को सेटिस्फाई कर रहे हैं, whereas in the oxygen atom two of the four two p electrons must occupy the same 2p orbital, resulting in an increased electron-electron repulsion. अब एग्जामिनर कह रहा है देख तेरा रीजन भी ठीक है, मेरा रीजन भी ठीक है, बट हमें इवेल्युएट करने के लिए किसको इंपॉर्टेंस देनी है, उसको देनी है जो हमारी टेक्स्ट बुक में लिखा गया है। तो एनसीईआरटी जो है रीड करना बड़ा इंपॉर्टेंट है, आपको पता लगेगा कि एग्जामिनर हमसे क्या एक्सपेक्ट करता है, क्या एक्चुअल हमारा आंसर जो है वो क्या होना चाहिए। फिर ऐसे केमिकल बॉन्डिंग में देखिए, मैंने कहा था ना न्यूमेरिकल वैल्यू टाइप के क्वेश्चंस भी आ सकते हैं, जरूरी नहीं है कि थ्योरेटिकल टाइप के क्वेश्चंस ही होंगे। ये जस्ट जो है आप एक बार इसको देखेंगे, आपको यहाँ पे जो है कुछ आइडियाज़ मिल जाएँगे रिवीजन के लिए कि हर चैप्टर में मुझे क्या रिवाइज करना है। तो आप डेली दो चैप्टर तो पकड़ेंगे ही पकड़ेंगे, मेरे हिसाब से एक इलेवेंथ का ले लेना चाहिए, एक ट्वेल्थ का लेना ले लेना चाहिए, और उसको रिवाइज करके जो है हमें टेस्ट अटेम्प्ट करके रिवाइज करने चाहिए। ठीक है, तो ये लिंक आपको मिल जाएगा। ये ऑर्गेनिक Chemistry आ गया। हाँ, एक चीज़ और मैं जैसे यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि ये आप जो सेकंड वाला क्वेश्चन है इसको अगर देखेंगे, बहुत सारे केसेस में क्या होता है कि आप सोचेंगे यार ये तो मैंने पढ़ा ही नहीं, मैं जानता ही नहीं हूँ क्या होगा क्या नहीं होगा। तो उसमें एक एग्जामिनर ये अप्रोच यूज़ करता है कि अच्छा मैं जो आपको इन्फॉर्मेशन दूँगा उसमें से एक इन्फॉर्मेशन तो डेफिनेटली आपके पास होगी होगी, आप जानते भी अच्छे तरीके से, और कुछ इन्फॉर्मेशन जो न्यू है वो आप नहीं जानते। तो उस केस में जो है आप एलिमिनेशन रूल के बेसिस पे क्वेश्चंस को आंसर कर सकते हो। तो इसके अंदर ये आप देख सकते हैं। तो ये ऑर्गेनिक के कुछ कुछ क्वेश्चंस मैंने पिकअप किए हैं ऐसे ही। हाइड्रोकार्बन के अंदर ये एक लिस्ट है जो इम्पोर्टेंट टॉपिक को इंडिकेट कर रही है। Halogen, hydrogen and its derivative, hydrogen and its compounds के अंदर अगर आप देखेंगे तो ये इस टाइप के क्वेश्चंस आपको मिल सकते हैं, हार्डनेस वगैरह पे मिल सकते हैं, पास्ट में क्वेश्चंस आए हुए हैं। इसके बाद में हमारे पास में ये जो है हाइड्रोजन एंड इट्स कंपाउंड के बाद में एस ब्लॉक एलिमेंट के अंदर ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। फिर पी ब्लॉक एलिमेंट में ग्रुप थर्टीन एंड फोर्टीन के अंदर ये है। और उसके बाद में एनवायरमेंटल Chemistry पढ़ के जाना भाई, सॉलिड स्टेट, फिर solutions, chemical kinetics, electrochemistry, surface chemistry, Halogen containing organic compounds, alcohol, phenol, ethers के अंदर ये सारे जो मुझे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लगे हैं वो मैंने यहाँ पे जो है आपको लिख दिए हैं। आप इनको रिवाइज करेंगे, प्रिपेयर करेंगे और जो है देखिए ये सारी जो इन्फॉर्मेशन है एग्जामिनर कहाँ से लाता है। देखिए ये एक क्वेश्चन दिया हुआ है, in the following reaction sequence structures of A and B respectively क्या होगा। तो देखिए इसके अंदर अगर आप ध्यान से देखेंगे कि एच बी आर के साथ रिएक्शन हो रही है तो ये आइडिया कहाँ से आया होगा एग्जामिनर के पास, ये एन सी ई आर टी में इंफॉर्मेशन गिवन है, यहाँ से ये आइडिया आया एग्जामिनर के पास कि एच बी आर और एच आई जो है ईथर लिंकेज को क्लीव कर देते हैं। फिर ये हमारे पास में एल्डिहाइड एंड कीटोन के अंदर इंपॉर्टेंट क्या है और उस पर बेस्ड एक जस्ट नमूना क्वेश्चन का। कार्बोक्सिलिक एसिड एंड डेरिवेटिव्स के अंदर ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आ गए। तो देखिए जो मैंने बताया था कि जो रिड्यूसिंग एजेंट, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो इंफॉर्मेशन गिवन है एनसीईआरटी में, उनको आपको वापस से जो है रिविजिट करना चाहिए, अपने शॉर्ट नोट्स बनानी चाहिए और एग्जाम में जाने से पहले इनको हमें ऐसी इंफॉर्मेशन को डेफिनेटली देख के जाना चाहिए। नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स आ गया। फिर biomolecules extremely important, around just ऐसी रैंडमली मैं देख रहा था 2022 के अंदर जो है अराउंड 30 टू 40 क्वेश्चंस, 360 क्वेश्चन में से 30 टू 40 क्वेश्चंस जो है वो बायोमोलिक्यूल्स के हैं। Polymer and chemistry involve in practicals, ये सब इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशंस हैं। P block elements group 15 to 18 class twelfth वाला, D and F block element के अंदर ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। और metallurgy, Ellingham diagram, various type of ores, methods of refining, coordination compound, chemistry in everyday life के अंदर ये स्पेशल टॉपिक्स जो है ये आ गए। तो ये सब कुछ है बेटा। तो मेरे हिसाब से जो है आप डेली एटलीस्ट दो टेस्ट तो प्लान करिए, तीन तीन घंटे के चार सेशंस बनाइए जिस दिन आपको कोई कहीं नहीं जाना है, कोई एंगेजमेंट नहीं है, ठीक है। इन चार सेशंस के अंदर तीन सेशन में आप अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड कुछ भी रिवीजन कर सकते हैं, टेस्ट दे सकते हैं, और फोर्थ सेशन के अंदर के मुझे और क्या करना है, क्या वीक एरियाज है, उसको रिवाइज करके करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, ठीक है जी। So all the best, thank you very much for watching this study tips for JEE 2023। आपको अगर कोई भी फर्दर जानकारी चाहिए तो आप वी एम में कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। We are very ready to help you. All the best for JEE main January session 2023। बहुत अच्छी तरीके से आप इस सेशन को अटेम्प्ट करिए और हो सकता है कि इतना अच्छा करेंगे आपको, आपको सेशन 2 देने की ज़रूरत ही नहीं देंगे, लेकिन पहला एम जो है हमारा कि हम सेशन 1 ही बहुत अच्छी तरीके से कर लेते हैं। Thank you.